Friends welcome to my YouTube channel Asha jadli inspirational videos and thoughts. आज हम जो रेसिपी बनाने जा रहे हैं बहुत ही लजीज है, उसको सुनते ही आपके मुँह में पानी आ जाएगा। तो चलिए देखें क्या है वो रेसिपी। चलिए बता ही देते हैं। आज हम बताते हैं चीज़ बॉल्स को कैसे बनाया जाता है। तो देखिए मेरी रेसिपी और इसको लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा। Have a nice day.
Cheese balls बनाने के लिए सबसे पहले मोज़रेला चीज़ की ज़रूरत पड़ती है। बॉइल्ड आलू, बहुत सारे प्याज छोटे छोटे कटे हुए, हरी मिर्च और ब्रेड को चारों तरफ से निकाल दें। उसका ब्लैक वाला साइड ब्राउन कलर का होता है जो, उसको निकाल दें। अब हम मोज़रेला चीज़ के पीसेस कर लेंगे और थोड़ा सा मोज़रेला चीज़ हमें क्रश करने की भी ज़रूरत है। बॉइल्ड आलू को कद्दूकस कर लीजिए, अच्छी सी पिट्ठी बन जाए। उसमें हम जो हमने पीस लिए हुए हैं उनका साइज़ बिल्कुल ठीक होना चाहिए, जिससे कि हम बॉल्स के अंदर जब भरेंगे तो वो जब हम तलने के बाद उसको खोल के देखेंगे तो बहुत ही अच्छे लगेंगे। ये देखिए हमने चीज़ को क्रश कर लिया है, मीन्स उसको भी कद्दूकस कर ले। कुछ पीसेस आपको पिट्ठी में भी मिलाने होंगे, यानी कि क्रश किया हुआ प्याज काट लें बारीक बारीक। अभी तो ये रफली चॉप करा हुआ दिख रहा है। अब हमें इसको बाइंड करने के लिए और इसको तलने के लिए ज़रूरत पड़ेगी अरारोट के आटे की और मैदे की। ये मैंने चार चम्मच अरारोट का आटा लिया हुआ है और चार चम्मच मैदा लिया हुआ है। इसको बाइंडिंग के लिए भी डालना है और मसाले जितना आप टेस्टी बनाना चाहें वो सब मसाले आप इसमें डाल सकते हैं। नमक, मिर्च, काली मिर्च, गरम मसाला, चाहे तो हल्दी भी डाल सकते हैं। थोड़ा सा कलर येलो आ जाएगा। अपने स्वाद अनुसार आप सभी तरह के मसाले इसमें डाल लें। फाइनली चॉप किए हुए प्याज होने चाहिए और गार्लिक को भी कद्दूकस कर लें। ये सारी चीज़ें आप जो पिट्ठी तैयार करेंगे उस पिट्ठी के लिए हम उसमें अरारोट का आटा भी डालेंगे, मैदा भी डालेंगे और क्रश किया हुआ लहसुन भी डालेंगे। छोटे छोटे प्याज, नमक, मिर्च, मसाले, गरम मसाला, जो भी आपको टेस्ट को अच्छा लगता हो। जैसे आप आलू के पराठे बनाते हैं, उस पराठे में सारे मसाले डालते हैं, ऐसे ही मसाले चीज़ बॉल्स में आप डालेंगे। और इसको बाइंडिंग करने के लिए बहुत ज़रूरी है आप अरारोट का आटा और मैदा भी मिलाएँ। अब आप देखेंगे उसके बाद हम थोड़ा सा तेल लगा लेंगे हाथ में और उसकी बॉल्स तैयार कर लेंगे। बॉल्स की शेप आप ही के ऊपर डिपेंड करता है आपको कितना बड़ा साइज़ बनाना है। मैंने कुछ छोटे कुछ बड़े दोनों तरह के बनाए हुए हैं। कुछ सर्कल शेप में मीन्स राउंड शेप में बनाए हुए हैं, बिल्कुल बॉल, छोटी छोटी बॉल्स के रूप में, और कुछ मैंने थोड़ा सा बड़ी बॉल्स भी बनाई हुई हैं। अब डिपेंड करता है, देखिए उनके बाद टिप्पी पिट्ठी बनाने के बाद आप इसके अंदर जो हमने चीज़ के पीसेस रखे थे, चीज़ के पीसेस को अंदर से भर देंगे। जैसे आलू भरते हैं आटे की लोई में, ऐसे ही जो हमने आलू की पिट्ठी बनाई हुई थी उसको भर देंगे।
अब हमने ब्रेड के क्रम्बल्स बना के रखे हुए हैं, उनको ये देख लेंगे कि उनमें कोई भी ब्राउन पीस ना हो, सारे वाइट ही होने चाहिए। साथ में हमने अरारोट और मैदे का घोल बनाया हुआ है, उसकी कंसिस्टेंसी देख लीजिएगा, इतनी ही डार्क होनी चाहिए जितनी वीडियो में आप देख रहे हैं। तो ब्रेड को जो हमने रोल्स बनाए हुए थे, अब क्रम्बल्स में हम उनको अच्छे से रोटेट करेंगे। दो तरीके हैं, आप पहले इसको जो आपने सर्कल्स बॉल्स बनाए हुए थे उसको डाल दीजिए, उसके बाद आप क्रम्बल्स में डालेंगे। क्रम्बल्स को अच्छे तरह से हाथ में घुमा लीजिएगा, चिंता ना करें, ना तो ये बिखरेंगे और बिल्कुल सही तरीके से बन जाएँगे। और उसके बाद आप चाहें तो इन्हें शैलो फ्राई कर सकते हैं, डीप फ्राई भी कर सकते हैं, जैसा आपको लोगे। मैंने थोड़ा सा कुछ शैलो फ्राई किए हैं, कुछ डीप फ्राई किए हैं। आप देख पा रहे होंगे कितने अच्छे तरीके से ये बन चुके हैं और कहीं-कहीं पर चीज़ जो है बाहर भी निकलने को तैयार हो गया है, लेकिन बहुत ही करारे और खस्ता ये बने हुए हैं और देखने में भी बहुत अच्छे लग रहे हैं। गोल्डन ब्राउन कर रहे हैं, ज़्यादा डार्क कलर ना करें क्योंकि थोड़ा सा फिर वो उसमें कड़वेपन का एहसास हो जाता है। और अपने गेस्ट को आप सर्व करें। अभी मैं दिखाती हूँ आपको, जैसे ही हम इन्हें बीच में से खोलेंगे तो आपके अंदर जो चीज़ की फिलिंग है वो किस तरह से दिखाई देगी। ये देखिए कितना बढ़िया लग रहा है और ये खाने में भी बहुत लाजवाब लगता है।
Mmm, delicious.
ये सर राउंड उसमें सर्कल वे में और कटलेट्स वे में दोनों तरह से तैयार।